अविश्वास प्रस्ताव के खेल को सिलसिलेवार तरीके से आपको बताते हैं सदन में भूपेंद्र सिंग हुड़ा ने अविश्वास प्रस्ताव रखा अविश्वास प्रस्ताव पर कई घंटों तक सदन में चर्चा हुई सदन में मुख्य मंत्री ने अविश्वास प्रस्ताव पर जवाब दिया वोटिंग से पहले कॉंग्रेस ने सदन से वॉक आउट किया कॉंग्रेस के वॉक आउट के बाद अविश्वास प्रस्ताव को निरस्त किया गया सर्व सम्मती से अविश्वास प्रस्ताव को सदन में गिराया गया सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव को निरस्त किया गया कॉंग्रेस की ओर से अविश्वास प्रस्ताव का शोर कई दिनों पहले डाल दिया गया था और जब अविश्वास प्रस्ताव पर विश्वास हासिल करने का समय आया तो देखिए सदन में क्या हुआ जो इस प्रस्ताव के पक्ष में हैं वो कृपिया ना कहें प्रस्ताव सर्व सब्मुन्ती से रिजेक्ट हुआ